Hello everyone, welcome back to our new blog. kaise हैं आप सब? होपफुली बहुत ही अच्छे होंगे। तो तो आज का जो ब्लॉग है ना रात के नौ बजे से आ, मैं स्टार्ट कर रही हूँ। हम लोग आए हुए थे यहाँ पे आ, मेरा कांच का ग्लास टूट गया था और आ, मुझे मतलब अपने लिए भी लेना था पानी पीने वाला एक अलग से और एक आ, मतलब ऐसे जो ग्लास होता है वो लेना था। क्योंकि हम स्टील के गिलास में पानी पीते हैं तो यहाँ पे कहने वाले आके कह के जाते हैं कि पानी स्टील के गिलास में पी रही हो तो उसमें पता नहीं क्या चाय है या फिर दूध है। <laughs> कर छोड़ो। आ, मेरे पास था भी नहीं। कांच का जो गिलास होता है ना वो टूट गया था सारा। तो लेना था काफ़ी टाइम से बस टाइम नहीं मिल पा रहा था तो इसलिए ले नहीं पा रही थी। तो ये मैं लेकर के आई हूँ आप लोग को दिखा रही हूँ वहाँ से। ये देखिए कैसा लग रहा है ग्लास बताइएगा। ये मुझे बहुत यूनिक लग रहा था। ऊपर अंदर से थोड़ा सा इसमें धारी धारी था और बाहर से बिल्कुल चिकना प्लेन था। ये सिक्स पीस का है तो ये मैंने लिया था। और अच्छा हुआ मतलब कहते हैं ना कि कोई आपको कुछ बुरा कह रहा है ना तो आपके लाइफ में कुछ अच्छा होता है और आप कुछ अच्छा करते हो फिर। तो वो इंसान जो भी था बोल के मतलब गया कि <laughs> गिलास स्टील के गिलास में पानी पी रही हो तो उसके कहने से ही मैं जल्दी टाइम निकाल पाई हूँ <laughs> गिलास लेने के लिए। <laughs> तो ये वाला एक गिलास लिया था मैंने अपने लिए इसमें जूस, दूध या फिर पानी जो भी आप पियो वो। और ये जो ट्रे अभी मैं दिखा रही, ये भी ये ट्रे ली थी मैं, मतलब तीन चार कप सिर्फ ऐसे चाय देना हो या फिर सिर्फ गिलास में पानी देना हो उसके लिए एक छोटू सा मैंने लिया था ट्रे। और ये लिया था एक जार जो कि मैं आम का अचार बनाई हूँ। तो कांच का जो जार होता है ना, इसमें आम सॉरी अचार रखो तो ख़राब नहीं होता है। तो मेरे पास था जार पहले, बट वो टूट उट गया था और मैं अचार बनाना भी बीच में बंद कर दी थी। बट अभी मैं दो तीन साल से बना रही हूँ। तो प्लास्टिक वाले में रखो तो ज़्यादा दिन चलता नहीं है, तो इसलिए देखिए ये वाला मैं अचार बनाई थी। ये देखिए इसमें ये आम है, लहसुन है, हरी मिर्च है। हरी मिर्च ही था, थोड़ा लाल भी हो गया था और हरा वाला भी था। तो ये मिक्स करके मैंने डाला था, बहुत ही टेस्टी ये अचार बना था। तो अब हो गई है गुड मॉर्निंग, तो आप सभी को प्यारी सी गुड मॉर्निंग। <laughs> ये देखो मैं पानी ही पीती हूँ मॉर्निंग में। <laughs> किसी को कुछ आपको कोई बोलता है ना तो उसको इतना इतना मतलब वो कर दो ना कि अगला इंसान कभी दोबारा सोचे भी ना किसी को कुछ बोलने के लिए। <laughs> तो यहाँ पे मॉर्निंग में मैं खाली पेट पी हूँ गर्म पानी। उसके बाद से यहाँ पे मैं सब्ज़ी लेकर के बैठ गई हूँ बेड पे ही, और कटिंग कर लूँगी सब्ज़ी की। बेड पे इसलिए कर रही, उधर भी मतलब कर सकती हूँ ड्राइंग रूम में या फिर डाइनिंग टेबल पे बैठ के। यहाँ पे बाबू अकेले सो रहा होता है और उसको अकेला मतलब छोड़ दो ना तो वो बहुत जल्दी से जग जाता है, फिर सोता नहीं है, उसको डर लगता है अकेले सोना।
तो इसलिए मैं उसके पास में ही सारा काम कर लेती हूँ, वो सोता रहता है तो। उसके बाद से मेरे ब्रेकफास्ट का टाइम हो गया था तो मैंने ब्रेकफास्ट में लिया था और जैसे आप लोग को पता है अर्ली मॉर्निंग मैं लेती हूँ फ्रूट्स, तो फ्रूट्स मैंने खाया। उसके बाद से gym गई, gym से आ कर के फिर यहाँ पे घर आ कर के किचन का काम वाम किया, नहा धो करके फिर मैं यहाँ पे अपना आ गई हूँ। थोड़ा स्किन रूटीन कर रही है अभी। एलोवेरा जेल मैं अपने फेस पे लगाती हूँ। गर्मियों में ज़्यादा कुछ मतलब मुझे सूट नहीं करता, वैसे भी मतलब मैं सोचती हूँ कि ना इतनी गर्मी हो रही है तो एक तो मेरा जो फेस है ना थोड़ा ऑयली टाइप का है, तो मैं कुछ लगाना ना मतलब पसंद नहीं करती हूँ। एलोवेरा जेल जो है वो हमारे स्किन को आ, मतलब मेरा जो स्किन ऑयली है ना, ऑयली से थोड़ा सा सही रखता है, थोड़ा ड्राइनेस रखता है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब स्किन को अच्छा रखता है, तो इसलिए मैं लगाती हूँ और वो मुझे सूट भी करता है। तो वो लगाया, बाकी थोड़ा सा किया अपना ये सब जो डेली यूज़ का होता है। और मैंने धुले हैं ढेर सारे कपड़े, तो मैं बाहर जाके कपड़े डाल दूँगी। और आज थोड़ा सा ब्लॉग मेरा जो है घरेलू टाइप का है <laughs> क्योंकि रिक्वेस्ट था कि आप थोड़ा सा ब्लॉग भी शूट किया करो दी, बिल्कुल से सिर्फ वेट लॉस का ना दिखाया करो, क्योंकि हमें आपका ब्लॉग देखना भी बहुत अच्छा लगता है। आप कैसे कैसे क्या कुछ काम वाम करते हो वो सब शूट करके दिखाओ। तो हमने सोचा चलो बीच बीच में ऐसा ब्लॉग भी हम ले आ देंगे आप लोग के लिए। <laughs> तो बस यहाँ पे देखो मैं बाहर आ गई हूँ और यहाँ पे मैं अपने कपड़े सुखा रही हूँ। स्टैंड पे मैं छोटे वाले कपड़े डाल देती हूँ, बड़े वाले जो कपड़े हैं वो मैं रस्सियों पे डाल देती हूँ। ठीक है, तो हाँ, एक कमेंट था कि दलिया को दूध के साथ बनाकर खा सकते हैं क्या? तो देखो खा सकते हैं, बट पूरा दूध मत डालिएगा, जैसे तिहाई पानी डालिएगा और उसमें एक हिस्सा दूध डालिएगा, चीनी बिल्कुल मत डालिएगा। और अगर आपके पास देसी खांड होगा ना तो वो डाल सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज़ मैं बता दूं आप लोगों को, यहाँ पे देखिए सारे कपड़े मैंने डाल दिए हैं। आ, क्या बोलते हैं, आप अगर दलिया ऐसे ही सिंपल बॉयल करके खा रहे हो ना, थोड़ा सा नमक वगैरह डाल करके, अगर आपका मन करता है तो उसमें टमाटर भी डाल सकते हो थोड़ा सा टेस्ट आने के लिए। तो वो खाने से ना आ, आ, आपका जो वेट है ना उस पर बहुत फ़र्क पड़ता है, क्योंकि उसमें ना बहुत सारा फाइबर होता है और फाइबर जो होता है हमारे वेट लॉस करने में बहुत हेल्प करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये मॉर्निंग का जो ब्रेकफास्ट है, सॉरी ब्रेकफास्ट, हाँ वही gym से आने के बाद मैं कुछ खाती पीती हूँ ना, तो मैंने बनाया था oats smoothie, तो वो मैंने पी लिया। उसके बाद से ये मेरा लंच है। लंच में देखिए मैं दाल ली हूँ भर कटोरी, ये बड़ी कटोरी है, इसमें छोटा दिख रहा है, और लौकी की सब्ज़ी और थोड़ी धनिया की चटनी और दही लिया था। रोटी नहीं लिया क्योंकि शाम को मेरे वहाँ गेस्ट आ रहे हैं, तो बनेगा चिली पनीर। और चिली पनीर मेरा बहुत टाइम से मन कर रहा था खाने का, तो मैं खाऊंगी शाम को, मतलब आठ बजे के पहले ही चिली पनीर के साथ मैं दो रोटी खाऊंगी, इसलिए मैंने दिन में रोटी स्किप कर दिया है। बस हल्का डाइट ली हूँ ताकि मैं शाम को रोटी खा सकूँ। तो वो लंच करने के बाद देखिए यहाँ पे मैं एक डेढ़ घंटे बाद गर्म पानी पी रही हूँ, ये देखिए, ठीक है। हाँ, तो मैं क्या बोल रही थी, जो वो है दलिया है ना, ये दलिया हो गया, मूंग दाल हो गया, ये सब ना फैट कटर है। अगर इसको अच्छे तरीके से हम उपयोग करते हैं ना तो हमारा जो वेट है वो बहुत ही तेज़ी से कम होता है, ठीक है। तो आप दलिया को ज़्यादा कोशिश करें बिना किसी इंग्रेडिएंट्स के बना करके खाने को। जैसे दलिया प्लेन पानी से बनाइए सिर्फ, या तो आप उसकी खिचड़ी बना लीजिए और या तो फिर ऐसे ही बॉयल करके नमक डाल करके खा सकते हैं, ठीक है। उसमें बहुत ज़्यादा फाइबर मिलता है तो बहुत हेल्प करेगा वेट को कम करने में। ये है शाम का टाइम, घर वालों के लिए मैंने सूप बनाया था। ये पैकेट वाला सूप है तो मैंने इसको नहीं लिया है क्योंकि क्या कुछ मिक्स रहता है, अरारोट वगैरह, उसका क्या इफ़ेक्ट रहता है ये मुझे पता नहीं, तो इसलिए मैंने सोचा कि ना जाने क्या कुछ इसमें मिक्स है और हम अपने Diet में इसे नहीं लेंगे, तो मैंने नहीं लिया। और यहाँ पे मैं खा काट रही हूँ ये खरबूज, तो मैं इसे खाऊंगी और बाकी फैमिलीज़ को भी मैं दूँगी, ठीक है। तो आप लोग जान लिए ना, दलिया का उपयोग आप अपने Diet में कर सकते हैं। दलिया हो गया, मूंग दाल हो गया, भुना चना हो गया, ये सब वेट लॉस करने में हेल्प करते हैं क्योंकि इसमें फ़ाइबर बहुत अच्छा होता है, प्रोटीन बहुत अच्छा मिलता है हमें, ठीक है। दलिया जो है गेहूं का होता है, छिलकेदार गेहूं का होता है मतलब, और तो वो उसमें फ़ाइबर बहुत ज़्यादा होता है। और एक तो दानेदार होता है, तो जो थोड़ा सा रफ़ अनाज होता है ना, दानेदार अनाज, वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और ये एक तरह से फ़ैट कटर होता है, तो आप इसे उपयोग उपयोग कर सकते हैं अपने Diet में तरह तरह से डिश बना करके, ठीक है। कोशिश करें जितना सिंपल आप बना पाएँ, जैसे बिना ऑयल, और जैसे दलिया जो है, खिचड़ी जो है बिना ऑयल के भी बन सकता है, पानी में डाल के सब कुछ। और मूंग दाल हो गया, ये सब कुछ वेट लॉस में काफ़ी हेल्प करता है। तो मैं भी आजकल वही ले रही हूँ, ठीक है।
और एक रिंकू जी हैं, उनका कहना है कि तीस मिनट साइकिलिंग करती हैं वो तो exercise सही है या फिर साइकिलिंग? देखो साइकिलिंग का अलग अपना है और exercise का अलग इफ़ेक्ट होता है। बॉडी पार्ट्स अगर, हर बॉडी पार्ट्स का अगर आप exercise कर रहे हो तो वो अलग अलग इफ़ेक्ट देता है। बाकी साइकिलिंग भी बेस्ट exercise होता है, ठीक है। तो आप साइकिलिंग भी कर सकते हो, किसी दिन साइकिलिंग करो, किसी दिन exercise करो, ठीक है। पर सिर्फ आधा घंटा exercise नहीं करें, पैंतालीस से पचास मिनट करें, अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
हेलो, तो शाम के बज रहे हैं पाँच और मैं फ्रूट्स ले रही हूँ। साढ़े चार बजे के करीब में मैंने वो गर्म पानी पिया था, तो आधा घंटा बाद ही कुछ खाएं पिए, तो आधे घंटे हो गए हैं। हाँ, तो मैं ये फ्रूट्स खा लूँगी।
तो फ्रूट्स वगैरह खाने के बाद मैं आ गई थी मार्केट में शाम को। यहाँ पर बच्चों के मैं शूज़ ले रही, बाबू का सैंडल और पीहू के लिए शूज़। तो वो ये वाला शूज़ पसंद कर रही थी। हालांकि वॉकिंग शूज़ लेना था कि क्योंकि वो पार्क जाती हैं तो उनका पार्क वाला जो शूज़ था वो फट रहा था, तो मैंने सोचा ले लेते हैं। तो ये ये वाला शूज़ पसंद किया है, पार्टी वेयर टाइप का करें, नहीं मम्मा मुझे यही चाहिए। खैर बहुत सारे मतलब शूज़ और स्लीपर और सैंडल इनका घर पे है जो कि ये पार्क जा सकती हैं पहन के, बट शूज़ में जो होता है कंफर्टेबल रहता है। तो ये बोली कि नहीं मैं सब मिला जुला करके पार्क पहन के जाऊंगी और ये वाला मुझे अच्छा लग रहा है तो आप ख़रीदो। तो मैंने सोचा पसंद उनको, मतलब पहनना उनको है तो पसंद भी उन्हीं की होनी चाहिए। यहाँ पे पीहू बोल रही थी कि गोलगप्पे खाने हैं, वो मीठे वाला जो होता है गोलगप्पा वो खाती हैं। तो यहाँ पे आ गए थे बच्चों को लेकर के और आ, वो अपना मीठा वाला गोलगप्पा खाई थी, बाकी हम लोगों ने कुछ भी नहीं खाया था क्योंकि बाहर का ये जंक फूड बहुत ही ज़्यादा नुकसान करता है। वेट लॉस में तो बिल्कुल भी नहीं खा सकते, वैसे भी नहीं खाना चाहिए, बच्चों को भी मना करना चाहिए, बट वही है ना, कभी कभार बच्चे खाते ही हैं, बच्चे कहाँ मानने वाले हैं। हालांकि मैं बहुत ज़्यादा नहीं बाहर का खिलाती हूँ। एक अरण्या पाल करके आईडी है, वो वो सिस्टर का कहना है कि वो इंटरमिटेंट फास्टिंग कर रही हैं, उनका थ्री के जी वेट भी कम हुआ है, बट उनको कमज़ोरी सा मतलब लग रहा है, चक्कर वक्कर आ रहा है। तो मैं बताऊं आपको, आप प्रॉपर Diet नहीं ले रहे हो बस, और कोई बात नहीं है। आप Diet, हेल्दी Diet लो, प्रोटीन अपने Diet में ज़रूर शामिल करो। प्रोटीन में आ, मतलब जैसे दाल जो होता है ना, उससे बहुत ज़्यादा प्रोटीन मिल जाता है। दाल हो गया, दूध हो गया, चने हो गए, फ्रूट्स हो गए, मूंग दाल वगैरह, ये जो होता है ना, इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर और प्रोटीन होता है। ये सब चीज़ें आप उपयोग करें, ठीक है।
दलिया वगैरह खाएं, ये सब हेल्दी डाइट होता है, आपको वीकनेस होगा ही नहीं। मैं आप लोग के सामने हूँ, यही सब चीज़ें खाती हूँ, मैं बिल्कुल वीक फील नहीं करती हूँ। और जिनको भी थोड़ा ज़्यादा कमज़ोरी लगता है ना, वो सुबह में भिगो भिगोया हुआ बादाम खाएं, ठीक है, इससे आपकी वीकनेस जो है दूर हो जाएगी। तो चलिए इसके बाद का कुछ भी सूट नहीं कर मिला था, टाइम नहीं मिल पाया था, उसके लिए सो सॉरी। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, ये ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, ठीक है। Tata bye bye, love you guys, good night, take care.